एलआईसी का आईपीओ आ रहा है, एलआईसी का आईपीओ आ रहा है। तो दोस्तों, आप लोगों के पास काफ़ी सारे एडवर्टाइज आ रहे होंगे, कई सारे डीमेट अकाउंट वाले आपसे अकाउंट भी खुलवा रहे होंगे और कई लोग आपसे बोल भी रहे होंगे कि अगर आपके पास एलआईसी की पॉलिसी नहीं है तो आप उसको भी खरीद लीजिए। और दोस्तों, लोग ये भी बोल रहे होंगे कि आप अगर एलआईसी की पॉलिसी अगर आपके पास है और आप अगर डीमेट अकाउंट खुलवाते हैं तो आपको आईपीओ जो एलआईसी का आ रहा है उसमें काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। तो दोस्तों, आज हम ये सारी चीज़ें क्लियर करने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से आप आईपीओ में इन्वेस्ट करके एक अच्छी खासी रकम जुटा सकते हैं और एक अच्छी इनकम कर सकते हैं। तो दोस्तों, बात करेंगे आईपीओ या शेयर बाजार की, तो इसमें अभी तक जो इन्वेस्टमेंट होती है लगभग 70 से 80% लोग जो होते हैं जिनके पास ज़्यादा इनकम है या कह लीजिए कि हायर अर्निंग वाले लोग ही इन्वेस्ट करना पसंद करते हैं, क्योंकि इसमें हाई रिस्क होता है तो रिटर्न भी हाई ही होती है। दोस्तों, मिडिल क्लास और लोअर क्लास के लोग इसमें इन्वेस्ट करने से बचते हैं, क्योंकि उनको ये लगता है कि अगर हम इसमें इन्वेस्ट करेंगे तो हमको नुकसान होगा। तो दोस्तों, अब की बात अगर हम करें कि इस समय एलआईसी क्योंकि गांव से लेकर के हर छोटे बड़े शहर में अवेलेबल है, मौजूद है और इसका जो नाम है वो ही काफ़ी है एडवर्टाइजमेंट के लिए कि एलआईसी का आईपीओ आ रहा है या कुछ आ रहा है गांव वालों को, या जिनको आईपीओ की समझ नहीं है, शेयर बाजार की समझ नहीं है, उनको ये लगता है कि एलआईसी ने कोई नया प्लान लॉन्च किया है और यहाँ पर इन्वेस्टमेंट एक फ़ायदे का सौदा होगा। दोस्तों, अगर हम बात करें तो ये बहुत बड़ा आईपीओ आने वाला है। अगर हम बात करें इससे पहले आईपीओ की तो रिलायंस कंपनीज के काफ़ी बड़े आईपीओ आ चुके हैं और अगर हम बात करें पेटीएम के तो अभी तक जो पेटीएम का था वो भी काफ़ी बड़ा आईपीओ आया था, लेकिन यहाँ पर इन्वेस्टरों को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा था पेटीएम का, क्योंकि यहाँ पर जो शेयर की अगर हम बात करें तो लगभग 1800 या 2000 के आसपास के बीच में ओपन हुआ था, जो कि कई लोगों ने इसमें इन्वेस्ट किया था। और इन्वेस्ट करने के साथ ही जब ये आज की डेट में हम अगर देखेंगे तो इसकी वैल्यूएशन लगभग हज़ार रुपये पर शेयर के हिसाब से हो चुकी है, यानी ये सात आठ सौ रुपये घाटे का सौदा दे रहा है इन्वेस्टरों को। तो लगभग 40% से ज़्यादा नुकसान उठा रहा है ये शेयर। और अगर हम बात करें इन्वेस्टरों की तो काफ़ी नुकसान इन्होंने उठाया है, इसलिए काफ़ी बड़े आईपीओ में भी लोग जो बड़े इन्वेस्टर हैं वो डर रहे हैं। अगर एलआईसी ने इस आईपीओ की जो प्राइस रेंज है वो अगर कम रखी और मिडिल क्लास और लोअर क्लास को ध्यान में रख कर के रखी तो एक काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है दोस्तों, क्योंकि इसके प्राइस वैल्यू बढ़ना ही बढ़ना है शेयर प्राइस का। तो अगर इसका कम प्राइस में शेयर आता है मार्केट में तो आप ये जान लीजिएगा कि ये जो इन्वेस्टमेंट है दो या चार साल में आपका तीन से चार गुना तक पहुँच सकता है। यानी एलआईसी का जो आईपीओ है वो आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। यानी जो आप भी इन्वेस्ट करेंगे वो लगभग चार से पाँच गुना तक होने के आसार हैं। अगर इसके शेयर प्राइस की जो आईपीओ की जो वैल्यू होगी वो अगर कम रखी जाएगी, लोगों की पहुंच तक आ सके मिडिल क्लास और लोअर क्लास, तो ये एक अच्छा आईपीओ माना जा सकता है, एक अच्छा प्रॉफिटेबल आईपीओ माना जा सकता है। लोगों को इसमें काफ़ी ज़्यादा मुनाफा होने के आसार होंगे। तो दोस्तों, अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं इस आईपीओ में तो पॉलिसी होल्डर के लिए इस आईपीओ में 10% के आसपास का रिजर्वेशन रखा गया है, कोटा रखा गया है। यानी अगर आपके पास पॉलिसी है एलआईसी की और वो अटैच है पैन कार्ड के साथ, तो आप डीमेट अकाउंट खुलवाने के साथ अपने इन पेपरों को लगाने के, यानी पॉलिसी बॉन्ड लगाने लगाने होंगे उसके साथ जो फोटोकॉपी है, और उसके बाद आपको एक अलग से विशेष छूट एलआईसी की तरफ से मिलेगी शेयर प्राइस में। तो दोस्तों, यही जो डिस्काउंट है 10% का या कोटा कह लीजिए, वो पॉलिसी होल्डर को मिलेगा और पॉलिसी होल्डर को फ़ायदा भी होगा और अच्छा खासा मुनाफा भी होगा। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। ये मेरा ओपिनियन है कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट करें और इसके होने वाले फ़ायदे या नुकसान तो मार्केट पर ही निर्भर करेंगे। तो दोस्तों, अपनी सोच और समझ से ही इसमें इन्वेस्ट करें। जय हिंद, जय भारत।